नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एग्री स्टूडेंट यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में उत्तर प्रदेश सम्मान ज्ञान के भाग एक में उत्तर प्रदेश के परिचय पर आधारित प्रश्नों का बेसिक से अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं कि किस प्रकार के प्रश्नों का अध्ययन हम करने वाले हैं, प्रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।
तो दोस्तों, आपके सामने पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य की स्थापना कब हुआ था? इसका सही जवाब है 24 जनवरी 1950। ऑप्शन बी इसका सही है। दोस्तों, और आपको बता दें कि उत्तराखंड राज्य 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश राज्य से अलग होकर सत्ताईसवां राज्य बना है। मतलब उत्तराखंड राज्य 9 नवंबर सन 2000 के पहले उत्तर प्रदेश राज्य का एक हिस्सा था। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य किसी राज्य से अलग होकर के नहीं बना है, बल्कि उत्तर प्रदेश राज्य पहले संयुक्त प्रांत था और 24 जनवरी सन 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रखा गया। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य के उत्तर दिशा में उत्तराखंड एवं हिमाचल प्रदेश स्थित है और उत्तर प्रदेश राज्य के पश्चिम में हरियाणा, राजस्थान एवं दिल्ली स्थित है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य के दक्षिण दिशा में मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ राज्य स्थित है और उत्तर प्रदेश राज्य के पूर्व दिशा में बिहार एवं झारखंड राज्य स्थित है। दोस्तों, एक बात और आप ध्यान रखना कि कभी-कभी पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा किस देश से लगती है। तो दोस्तों याद रखना, उत्तर प्रदेश राज्य के उत्तर दिशा में नेपाल है और उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा नेपाल देश से लगती है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी कहाँ है?
इसका सही जवाब है लखनऊ। ऑप्शन बी इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में कुल पचहत्तर जिले हैं। उत्तर प्रदेश राज्य के क्षेत्रफल की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल दो लाख तिरालीस हज़ार दो सौ छियासी वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी है। दोस्तों, क्षेत्रफल के हिसाब से उत्तर प्रदेश राज्य भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय खेल है। इसका सही जवाब है हॉकी। ऑप्शन ए इसका सही है। दोस्तों, भारत देश का राष्ट्रीय खेल भी हॉकी ही है। दोस्तों, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय मिठाई जलेबी है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का लिंगानुपात क्या है? इसका सही जवाब है 912। ऑप्शन सी इसका सही है। दोस्तों, अगर आपको नहीं मालूम है कि लिंगानुपात किसे कहते हैं तो हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, किसी देश, राज्य, जिला, शहर या किसी विशेष क्षेत्र में पुरुषों और स्त्रियों के संख्या के अनुपात को लिंगानुपात कहते हैं। चलिए दोस्तों, इसे हम आपको एक उदाहरण से भी समझा देते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश राज्य का लिंगानुपात 912 है तो इसका मतलब उत्तर प्रदेश राज्य में 1000 पुरुष पर 912 महिलाएं पढ़ती हैं। चलिए दोस्तों, अब आगे हम आपको बताते हैं कि किस राज्य में लिंगानुपात सबसे अधिक है और किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है। तो दोस्तों, केरल राज्य में लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है। केरल राज्य में 1000 पुरुष पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं पढ़ती हैं और हरियाणा राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है। हरियाणा राज्य में एक हज़ार पुरुष पर आठ सौ उन्यासी महिलाएं पढ़ती हैं।
अब चलिए दोस्तों, हम आपको केंद्र शासित या संघ प्रदेश के बारे में भी बता देते हैं। तो दोस्तों, पांडुचेरी प्रदेश में लिंगानुपात सबसे अधिक है। पांडुचेरी में 1000 पुरुष पर 1038 महिलाएं पढ़ती हैं और दमन और दीव में प्रदेश में लिंगानुपात सबसे कम है। दमन और दीव प्रदेश में 1000 पुरुष पर 618 महिलाएं पढ़ती हैं। अगला अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय पेड़ है। इसका सही जवाब है अशोक। ऑप्शन सी इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य के राजकीय फूल की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय फूल पलाश है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य की साक्षरता कितना प्रतिशत है? इसका सही जवाब है 69.72% ऑप्शन बी इसका सही है। दोस्तों, अगर आपको नहीं मालूम है कि साक्षरता या साक्षरता प्रतिशत किसे कहते हैं तो हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, किसी देश, राज्य, जिला, शहर या किसी विशेष क्षेत्र में कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग पढ़े लिखे हैं उसे ही साक्षरता या साक्षरता प्रतिशत कहा जाता है। दोस्तों, लिंग के आधार पर बात करें तो उत्तर प्रदेश में महिला 59.26% पढ़ी लिखी हैं यानी कि साक्षर हैं और पुरुष 79.24% साक्षर हैं यानी पढ़े लिखे हैं। दोस्तों, सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य केरल है और सबसे कम साक्षरता वाला राज्य आंध्र प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो दोस्तों, मिजोरम सबसे अधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है और दादर और नगर हवेली सबसे कम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय पशु है।
इसका सही जवाब है बारहसिंहा। ऑप्शन बी इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय पंछी सारस है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य की मुख्य भाषाएँ कौन-कौन सी हैं? इसका सही जवाब है हिंदी एवं उर्दू दोनों। ऑप्शन सी इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य की राजकीय भाषा हिंदी है और उत्तर प्रदेश राज्य की अतिरिक्त राजकीय भाषा उर्दू है। उर्दू को अतिरिक्त राजकीय भाषा में सन उन्नीस सौ नवासी में जोड़ा गया है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म कहाँ पर स्थित है? इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन बी इसका सही है। दोस्तों, गोरखपुर रेलवे प्लेटफार्म विश्व में सबसे लंबा प्लेटफार्म है। दोस्तों, गोरखपुर रेलवे स्टेशन उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय है और प्रयागराज रेलवे स्टेशन उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय है। ये दोनों उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा मंडल है? इसका सही जवाब है कानपुर एवं लखनऊ। ऑप्शन ए इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे छोटा मंडल सहारनपुर है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री थे? इसका सही जवाब है गोविंद बल्लभ पंत। ऑप्शन ए इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी और उत्तर प्रदेश राज्य का सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री मायावती हुई हैं, चार बार। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम राज्यपाल थे?
इसका सही जवाब है सर होरमसाजी फिरोज शाह मोदी। ऑप्शन डी इसका सही है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी। तो दोस्तों, आज के टेस्ट में आप कितने प्रश्नों के जवाब जानते थे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आपको बता दें कि हमारे यूट्यूब चैनल पर मैथ, इंग्लिश, Reasoning और General knowledge का बेसिक से क्लासेज चलाया जाता है। तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।